क्या आप जानते हैं कि emojis सब्द आया कहां से है और इसका मतलब क्या होता है और क्या आपने कभी ऐसा जीब देखा है जो खुद को गेंद की अकार में बदल लेता है क्या आपको ये पता है कि एक पैंग्रिन को अपने प्यार के बारे में बताने के लिए गिफ्ट देना पड़ता है ऐसे एमेजिंग फैट के लिए वीडियो के लाज तक बने रहे मच्छर जब उड़ते हैं उनके छोटे छोटे पंख होने के करण वे आपस में बहुत तेजी से टकराते हैं और इसी टकराफ के करण उनकी भिन भिनाने की आवाज हमारी कानों में सुनाई देती है समुंदरी घोड़ा विश्व का एक मात्र ऐसा जीव है जिसे मादा के स्तान पर नर को प्रवाद पीड़ा भुगतनी पड़ती है अपने रोयलक्स घड़ी का नाम तो सुना ही होगा जो की एक सबसे महंगी कमपनी है जो एक एंजियो द्वारा चलाई जाती है और उनके प्रॉफिट का 90% पैसा डोनेशन में जाता है क्योंकि इस कमपनी का जो मालिक है वह एक अनात बच्चा है हम उन्हें दिल से सलाम करते हैं बच्चों की मुष्कान तो सभी लोगों को पसंद है आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इरान की इस चार साल की बच्ची अनाहिता की मुष्कान को दुनिया की सबसे खुबसूरत मुष्कान वोशित किया गया है जब पूरे टापू में सबसे बड़िया फत्तर खोशता है महिला पैंगून को देने के लिए गजब का प्यार है आपने लाइफ में कभी तो बबबर शेर की अवास्ते सुनी होगी चाहे वो चिडिये गर में हो या फिर अपने टीवी में सुनी हो क्या आपको पता है कि एक बबबर शेर की जो दाहार है वो कितनी दूर तक सुनाए दे सकती है मैं आपको बताता हूँ एक जो बबबर शेर की दाहार है वो आठ किलो मीड़ दूर तक सुनाए दे सकती है आपने लाइफ में कभी न कभी साप को तो देखा ही हो क्या आपने को ये पता है कि विश्व का सबसे तेज चलने वाला साप कौन सा है मैं आपको बताता हूँ विश्व का सबसे तेज चलने वाला साप ब्लैक मम्मा को माना जाता है ये अफ्रीका में पाया जाता है और ये जैरीले सापो में पांचमें इस्तान पर रखा गया है य जो कि हजार से भी ज़्यादा फिल्मों में काम कर चुके हैं इनका नाम गिनिस वर्ल्ड रिकोर्ड में भी शामिल है। साउथ अमेरिका में आर्म डिलो नाम का ऐसा जीप पाया जाता है जिसकी तोचा ब्लड पुर्फ होती है जो कि खत्रे को भापते ही फुट्वल की अकार में बदल जाता है और अपनी ब्लड फुर्फ तोचा की वज़े से वह खुंकार जानवरों से अपनी रक्षा करता है। फैक्टर नमबर वान जिसमें एक पिचर और ँप ज्चर आपको पता होगा कि इमोजी एक स्मोल डिजिट आइकन है या फिर पिचर है जिनको हम academic communication या फिर अपने emotions को दूसरों के सामने प्रजेंट करने के लिए करते हैं श्चर पल्た है को वड़ इमोजी डे के रूप में मनाया जाता है ऐसे में फैक्ट के लिए वीडियो को लाइक करें चैनल को सिस्क्राइब तरह बैल गंटी दवन ना भूले